हेलो दोस्तों, s_k electronic s_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, videocon का crt TV है, इसमें समस्या पिक्चर की है। जैसे कि मतलब हम इस पर ऑडियो वीडियो चलाते हैं तो इसमें थोड़ी बहुत हमारा चिड़चिड़ापन सा, नीलापन सा आता है। मतलब आवाज़ तो आ रही है पर वीडियो सही नहीं आ रही। मैं ज़रा आपको इसका मॉडल नंबर दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे। पहले देखिए, videocon 5128R है, क्योंकि ये ओरिजिनल videocon का है, इसमें कोई चाइना वगैरह किट नहीं है। ये ओरिजिनल, इसलिए मैं मॉडल नंबर दिखाता हूँ। चाइना किट पे कोई मॉडल नंबर नहीं होता, ठीक है ना। तो इसमें कंपनी की किट है videocon की। तो ये सब पहले मैं आपको ज़रा चला के दिखाता हूँ। पहले से मैं देखिए यहाँ पे ऐसे प्लग ऑन करता हूँ। देखिए मैंने ऑन किया और मैं इसको एवी पे लगाऊंगा। पहले टीवी पे तो इसकी स्क्रीन सही आ रही है, जैसे नीली आती है, और जैसे ही हम इसे एवी पे लगाते हैं तो इसमें समस्या आती है। मैं ज़रा आपको दिखाना चाहता हूँ समस्या क्या है। देखिए यहाँ पे लाइन तो आ चुकी है, इसमें रेड बत्ती ग्लो हो चुकी है जो पावर की है, ठीक है ना। अब मैं ज़रा इसे ऑन करके दिखाता हूँ। पहले इसमें ऑडियो वीडियो लगाता हूँ। देखिए आपके सामने ये मेरी ऑडियो वीडियो की है, हरे वाली है वीडियो की है, और जो ब्लू वाली है यानी कि नीले वाली वो मेरी ऑडियो की है, ठीक है। तो इसमें नीचे वाला जो देख रहे हैं, राइट साइड का नीचे वाला तरफ यहाँ वीडियो है और लेफ़्ट साइड में इसकी नीचे की तरफ ऑडियो है, ठीक है ना। ऊपर हमारी आउट के लिए है। तो देखिए हमें दोस्तों इसको ऑन करते हैं। हम यहाँ पे इसके फ्रंट पैनल पे आ चुके हैं। देखिए टीवी अब हमारा ये ऑन हो रहा है। ऑन होते ही हमारे टीवी पे रहता है, ठीक है ना, videocon का। इसे हमें एवी पे करना होता है। एवी का बटन इसका है नीचे है, थोड़ा मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ा हो तो मैं टेस्टर से दबाता हूँ इसका बटन। तो देखिए गाइस, मैंने इसे टीवी पे लेके आया, मतलब एवी पे लेके आया, सॉरी ऑडियो वीडियो पे। तो देखिए इसमें दोस्तों मैं यहाँ पे गेट बंद करके मतलब आपको दिखाता हूँ, थोड़ा लाइट बंद करता हूँ। देखिए इसमें कुछ लाइनिंग लाइन इसी इस तरह की देख सकते हो दोस्तों। ये है इसमें समस्या, आवाज़ इसमें आ रही है, इसमें इस तरह की समस्या आ रही है वीडियो पे, लाइनिंग लाइनिंग से चल रही है नीली सी इस तरह की। इसमें दोस्तों ये कहाँ पे आई समस्या, क्यों आई, सभी अभी इसे ठीक करेंगे दोस्तों, कैसे ठीक करेंगे सब कुछ मैं बताऊंगा दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक देखना तभी अच्छे समझ में आएगा। हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों ये फॉल्ट आपके सामने भी देखने को मिलेगा। इस फॉल्ट को आज हम क्लियर करते हैं जो भी है। इसे फ़िलहाल हम बंद कर लेते हैं। यहाँ पे हमने बंद करके मैं चला रहा हूँ। देखिए दोस्तों दोबारा से देखिए, चाहे मैं दस बार बंद कर लूँ, दस बार बदल लूँ, या एक घंटा चलाऊँ, दो घंटा चलाऊँ, इसी तरह की समस्या आ रही है इसमें। दोस्तों इस फॉल्ट को आप कैसे क्लियर करेंगे अब देखते हैं। कल मैंने फॉल्ट दिखाना दोस्तों इसलिए ज़रूरी होता है कि आप बहुत से बोलते हैं फॉल्ट दिखाते नहीं, सीधा काम करते हो। मैं दोस्तों चाहता हूँ कोई मेरी वीडियो को फेक ना बनाए, क्योंकि मैं फेक बनाता नहीं हूँ, मैं बिल्कुल रियल वीडियो बनाता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने ओपन कर लिया है। अब ओपन करने के बाद भी मैं आपको एक बार चला के दिखाना चाहता हूँ आपको। तो इसमें मैं ऑडियो वीडियो की लीड लगा दूँ पहले और मैं फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे पहले मैं ऑडियो वीडियो की लीड लगाता हूँ और फिर ज़रा आपको एक बार दोबारा से मैं चेक करके दिखाता हूँ इसको। तो इसमें देखेंगे ऐसी समस्या कहाँ पे बनी। दोस्तों मैंने ओपन कर लिया इसका बैक कवर। तो दोस्तों मैंने देखिए यहाँ पे टीवी को ऑन किया। तो टीवी को ऑन करने के बाद ज़रा फिर से देखेंगे, इसमें वही प्रॉब्लम है। देखिए अभी तो दोस्तों इसको रिमोट से ऑन करते हैं, रिमोट से ऑन होता है कंपनी के ज़्यादातर टीवी। देखिए इसमें वही समस्या है दोस्तों, ठीक है। अब इसको करेंगे ठीक। दोस्तों जब इस तरह की समस्या आपको क्या क्या चीज़ चेक करनी चाहिए, आप मल्टीमीटर डिजिटल लीजिए, एनालॉग मत लीजिए। एनालॉग मीटर में प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, तो डिजिटल मल्टीमीटर लेंगे। और अगर आपके पास एनालॉग जानते हैं तो एनालॉग से मैं बताता हूँ। देखिए सबसे पहले जो हमारे तीन ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं यहाँ पे, इनके बीच वाले पॉइंट पे हमें वोल्टेज चेक करनी होती है। और जो इनकी ड्राइव आती है, यानी कि ये जो पांच तार आ रहे हैं, एक ग्राउंड होता है इसमें, एक नौ वोल्ट के लिए होता है और आर जी बी, तो red colour, green colour, blue colour, ये तीनों कलर की ड्राइव आनी चाहिए। दोस्तों सबसे पहले ड्राइव चेक करते हैं, ड्राइव के बाद हम वोल्टेज चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को लगाइए बीस दो सौ वोल्ट डी सी रेंज पे और एक उसकी ब्लैक प्रोब अर्थिंग पे रख दीजिए, जहाँ साइड पे अर्थिंग होती है यानी कि, ठीक है। अभी हमारे तीन ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, इन पर हमें बीच वाली पिन पे वोल्टेज चेक करनी होती है। बीच वाली पे बाद में चेक करेंगे, पहले चेक करेंगे इनकी ड्राइव जो आ रही है। ऊपर ये जो चार पांच वायर देख रहे हैं, तीन इसमें कलर की हैं, एक नौ वोल्ट की है और एक लास्ट ग्राउंड। देखिए पहले कलर की आ रही है टू पॉइंट वन, अब दूसरे कलर की देखिए वन पॉइंट सिक्स आ रही है और तीसरे कलर की देखते हैं टू पॉइंट जीरो, ये भी आ रही है। और हमारी आगे देखते हैं नौ वोल्ट यानी कि आठ पॉइंट आठ आ रही है, सही है ये भी। और लास्ट तो ग्राउंड है, इस पर कोई वोल्टेज नहीं दिखाएगा। तो यानी कि आर जी बी के हमारे कलर आ रहे हैं, यानी कि ड्राइव पूरी आ रही है। अगर ड्राइव नहीं आती है तो आपके आई सी पे से रेजिस्टेंस लगे तो वह चेक करनी होती है। तो ड्राइव तो आ रही है। अब हमें ट्रांजिस्टर पे देखिए, ट्रांजिस्टर के बीच वाली पिनों पे तीनों पे चेक करेंगे तो डेढ़ सौ से प्लस प्लस आपको रीडिंग मिलेगी। देखिए वोल्टेज, यानी कि देखिए हमें वोल्टेज प्रॉपर मिल रही है। देखिए यहाँ पे अब दोस्तों सोचने वाली बात है, हमारी ड्राइव भी ओके है और हमारे ट्रांजिस्टर से जो बेस पे वोल्टेज जाती हैं कलर के लिए वो भी ओके है, यानी कि हमारी आईसी भी काम कर रही है, ट्रांजिस्टर भी काम कर रहे हैं, ड्राइव भी बननी है, सब कुछ क्लियर है। फिर भी समस्या ऐसी क्यों बन रही है? देखिए सब कुछ क्लियर है यहाँ पे। देखिए अब ऐसी समस्या क्यों बन रही है, क्योंकि दोस्तों नीचे से तो सब क्लियर हो चुका है। दोस्तों अब हमें करना क्या है, जो इसका सीआरटी बेस है, ये पहले यहाँ ऑडियो वीडियो लीड हटा देता हूँ मैं। अब दोस्तों देखिए जो इसका सीआरटी बेस हमें निकाल के देखना पड़ेगा, कहीं इसमें जंग वगैरह तो नहीं आ चुका है, गल तो नहीं चुका है, या इसकी जो ई एस टी से जो एक वायर लगी हुई है ये स्पार्क करके गल तो नहीं गई है। तो पहले जिक वगैरह हम हटा देते हैं। ऐसी समस्या आती है ना दोस्तों, अगर हमारी सब कुछ क्लियर है तो आप बेस एक बार निकाल के नया लगा के देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम इस वायर को एक बार बाहर निकालेंगे, देखेंगे ये गल तो नहीं गई या टूट तो नहीं गई, इसके कारण भी ये समस्या बन जाती है। ये बीच वाली पिन पे इसको वोल्टेज देती है। पहले ये अर्थिंग वाला वायर भी हटा लेंगे हम यहाँ से, ये वाला अर्थिंग वाला वायर हटा लेते हैं। इस बेस को हम नया ही डालेंगे। दोस्तों जब आपकी ड्राइव और आपके ट्रांजिस्टर वांजिस्टर तो सब वोल्टेज क्लियर हो ना, तो आप एक बार बेस को नया डाल के देख लो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ज़्यादातर केसेस में ऐसा होता है। अब दोस्तों मैं आपके सामने जो भी आपके सामने करूँगा इसे ठीक तो करके जाऊँगा, ठीक है ना। इसमें यहाँ पे एक लॉक लगा होता है, देखिए दोस्तों ये मैं आपको दिखाता हूँ, ग्रीन पड़ चुकी है, यानी कि हरी पड़ चुकी है, कार्बन लग लग के ये वायर गल चुकी है, यानी कि बेस की भी हालत अंदर से बहुत सख्त हो चुकी होगी खस्ता। तो दोस्तों इसको बेस को हम नहीं लगाएंगे अब, अब इस बेस को हम यहाँ पे सीआरटी बेस को नया ही लगाएंगे। और ये जो वायर देख रहे हैं ये एस टी की जो आ रही है, इसको छोल देंगे, यहाँ से छील देंगे, मतलब इसका कवर उतार देंगे यहाँ से थोड़ा सा, और इस पर अच्छे से सफ़ा करके इसको सोल्डिंग करके अभी यहीं छोड़ देंगे। जब हम नया इसमें बेस लगाएंगे, जब उसमें लगाएंगे इसको, तो इसको अच्छे से सफ़ा कर लेना है आपको, ठीक है ना। इस पर सोल्डिंग मजबूती से करनी है पूरे वायर पे। आपको कम से कम ये आधा इंची वायर बाहर छील के रखनी है, ठीक है ना, आधा इंची याद रहे, क्योंकि जब सीआरटी बेस में लगाएंगे ना तो आधा इंची उसके पिन के अंदर जाएगा और लॉक लग जाएगा फिर, ठीक है ना, ये वाले में लॉक लगता है। तो इस सीआरटी बेस को दोस्तों हम बाहर निकालते हैं यहाँ से। एक बारीक वाली वायर हमारी बेस के बीच वाली पिन पे जुड़ी होती है, तो इसको भी हमें बाद में जोड़ देंगे। तो ये हमने दोस्तों देखिए ये वाला बोर्ड सीआरटी बेस का बोर्ड अलग निकाल लिया। अब इसको काउंटर पे लेके चलते हैं, रिपेयरिंग काउंटर पे, और इस बेस को हम यहाँ से निकालते हैं और इसमें अब दोस्तों नया बेस लगाएंगे। तो दोस्तों मार्केट में बहुत ही सस्ता मिल जाता है, आप जाके लेकर आ सकते हो। मैं प्राइस नहीं बताऊंगा क्योंकि ये सही नहीं है, क्योंकि मेरे कस्टमर भी मेरी वीडियो देखते हैं तो फिर वो मुझे सही पैसे नहीं देंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए मैं इस बेस को आराम से आसानी से निकाल दूंगा, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, कोई जल्दबाजी नहीं करनी। तो जैसे आपको अच्छा लगे निकाल सकते हो। दोस्तों ये हमने निकाल लिया है। आप इसे मार्केट से, आप इसका नंबर वगैरह ना ले जाएं, आप इसे सैंपल के तौर पे इसी बेस को ले जाएं और सेम टू सेम ऐसा ही बेस लेकर आना है आपको, ठीक है ना। तो हमें, मेरे पास है ये, मैं अभी लेकर आता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों देखिए मेरे पास ये बेस था बिल्कुल न्यू, सेम टू सेम यही है। तो दोस्तों मैं बिल अगर आप लाना चाहते हैं तो आपको पुराने वाला सैंपल ले जाना होगा, ठीक है ना। कुछ इस पर नंबर भी डले होते हैं, नंबर को छोड़ दीजिए, नंबर पे ध्यान मत दीजिए, ठीक है ना। नंबर से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ साइज और देखने में सेम होना चाहिए और पिन आपकी जो है बराबर होनी चाहिए, मतलब जितनी पिन है उसमें भी इतनी पिन होनी चाहिए, जहाँ है वहीं रहनी चाहिए, ठीक है। अभी नॉर्मली हम इस सीआरटी बेस को ऐसे ही इसमें लगा देंगे। बेस लगाने से पहले बोर्ड को थोड़ा सा सफा कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा सा हमने यहाँ पे थिनर मारा और इसको ब्रश से थोड़ा सा अच्छे से सफा कर लेंगे, क्योंकि सफाई के साथ जितना अच्छा काम होगा बढ़िया होता है, ठीक है ना। और दोस्तों इसकी सोल्डिंग कर लेते हैं। हमने सीआरटी बेस नॉर्मल लगा दिया है, जौन सी पिन जहाँ है वो वहीं पर आएगी, ऐसा नहीं है कि सर इधर उधर हो जाएगी, उस चीज़ से बेफिक्र रहिए, सेट आएगा। क्योंकि जो बिल्कुल वो लास्ट वाली अर्थिंग वाली पिन है वो बिल्कुल जोन से खांचे में बैठ के सेट आएगी ना, वो सभी में आ जाएगी। दोस्तों देखिए हमने सीआरटी बेस यहाँ पे लगा लिया है, ठीक है ना, सोल्डिंग इसकी कर ली है। तो ये बेस अब बिल्कुल क्लियर है, यानी कि ये हमारा बोर्ड क्लियर है, ठीक है ना। अब इसे लेके चलते हैं टीवी की तरफ। अब इसमें जितने भी कनेक्शन थे वो हम करेंगे। तो दोस्तों जो ईएसटी का एक मोटे वाला वायर है वो तो हमारा सीआरटी बेस पे लगेगा, जो बेस के अंदर जो घुसेगा। अब इसमें कैसे लगाना है, देखिए लॉक वाला बेस है, एक नॉर्मल सोल्डिंग वाला होता है लॉक वाला, इसे ऊपर की तरफ उठाएंगे पिन को और इसमें ये इस तरह से होल में पूरा बाढ़ देंगे जहाँ तक लास्ट चलाएगा, ठीक है ना। और ये पिन नीचे की तरफ को कर देंगे, यहाँ लॉक लग जाएगा, हमारी वायर इसमें फिक्स हो जाएगी, यानी कि इसमें सोल्डिंग करने की ज़रूरत नहीं है। जो चाइना वाली बेस होता है उसमें सोल्डिंग करने की ज़रूरत रहती है, तो इसमें सोल्डिंग करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें लॉक लग जाएगा, ये वायर फिक्स हो जाएगी, ठीक है। अब यह बारीक वाली वायर इसके बीच वाले पॉइंट पर जहाँ से हमने हटाई थी वहीं लगा देंगे।
अगर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कहाँ से हटाई कहाँ से, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक बार आप फ़ोटो खींच लीजिए। अगर आपको प्रॉब्लम बनती है, मैं नए मैकेनिक के लिए मैं बता रहा हूँ, तो पहले फ़ोटो खींच लीजिए कौन सी वायर कहाँ लगी है, तो ये आपके लिए बहुत ईजी ट्रिक होगी, ठीक है ना दोस्तों। अब ये है हमारा जो अर्थिंग का तार होता है, यानी कि न्यूट्रल वाला, जो कि एस टी को न्यूट्रल करंट कराता है, तो ये हमारा लगाना बहुत ज़रूरी है। इसके बिना टीवी ऑन नहीं होने का, ऑन तो हो जाएगा, पिक्चर नहीं आएगी। तो ठीक है दोस्तों, हमने CRT बेस लगा लिया है और इसके जितने भी कनेक्शंस थे वो हमने लगा लिए हैं। अब CRT base picture tube में लगाने से पहले एक चीज़ का खास ध्यान रखना है जो मैं आपको भी दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। देखिए, जो इसकी CRT बेस की जो इसमें पिन लगती हैं, इनको भी एक बार अच्छे से आपको सफ़ा करना है। कोई ब्लेड ले लेना है नुकीला सा और बहुत ही आराम से सावधानी से इस तरह से सफ़ा करना है, क्योंकि जितनी भी ये पिन है इन पे थोड़ा बहुत मॉइस्चराइज़र कार्बन वगैरह बन जाता है, तो उसकी वजह से आपका नया बेस भी ख़राब बनने की जल्दी संभावना बन जाएगी। तो पहले आप इसे इन्हें भी अच्छे से सफ़ा कर लो तो बेटर है, ठीक है ना। इन्हें करने के बाद एक इसमें बीच में भी पिन है, उसको भी अच्छे से सफ़ा कर लेना है। और याद रहे दोस्तों, यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा नहीं डालना आपको, नॉर्मल हल्के हाथ से हाथ का, काम करना है, ठीक है ना, हल्के हाथ से, क्योंकि दोस्तों पिन मुड़ सकती है, टूट भी सकती है और ये आपका ज़्यादा हार्ड लगाओगे तो ये ख़राब भी हो सकता है। तो प्लीज़ ज़्यादा हार्ड ना करें, आराम आराम से जितना वो सहन कर सके उतना करो, नॉर्मल नॉर्मल आसानी से, ठीक है ना। ये बेस लगाने से पहले मैं तरीका आपके लिए बता रहा हूँ, इसे इससे अच्छा भी रहेगा और आपका बेस भी काम परमानेंट अच्छा करता रहेगा और पिन जितनी सफ़ा होंगी आपकी पिक्चर क्वालिटी भी बेहतरीन होगी, ठीक है दोस्तों। अभी हमने सफ़ा कर लिया है। अब इस CRT बेस को हम इसमें आराम से फिरा देंगे, मतलब जैसे हमने लगाया था, एक हाथ आप पिक्चर ट्यूब के आगे की तरफ रख सकते हो और पीछे की तरफ से आराम से इस तरह से प्रेस करना है दोनों तरफ से। तो दोस्तों ये फिक्स हो चुका है। अब इसमें हम इसकी जितनी भी दोनों जिक थी, बड़े वाली जिक और छोटे वाली जिक लगा देंगे, जो कि हीटर वाली है और एक कलर वाली है, इसको लगा देंगे। और दोस्तों इसमें अब हम टीवी को ऑन करके यानी इसकी मेन लीड लगा के इसके एवी पे लगा के ज़रा चेक करते हैं। दोस्तों हमने मेन लीड लगा दी है और हमने टीवी को ऑन करके एवी पे लगा दिया है। ज़रा अब इसकी लीड लगा के देखते हैं। हमने इसे एवी पे कर दिया है दोस्तों आगे से, और ज़रा लीड लगा के चेक करते हैं कि हमारी प्रॉब्लम का solution हुआ नहीं। अब कैमरे को आगे की तरफ लेके चलता हूँ मैं स्क्रीन के सामने, देखते हैं कि हुआ नहीं, मुझे चांस है कि हो गया होगा। तो दोस्तों देख सकते हो क्वालिटी बहुत बेहतरीन आ रही है पिक्चर की, पहले ऐसा नहीं था। तो दोस्तों पहले प्रॉब्लम आपने देख ली थी, अब देखिए प्रॉब्लम का solution हो चुका है। तो, तो मुझे बहुत खुशी हुई दोस्तों, ये tv repair हो चुका है और आपको भी खुशी हो रही होगी दोस्तों। आप भी इसी तरह से कर सकते हो रिपेयर, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। आप ये चीज़ छोटे छोटे टिप्स आजमाओ जो जो मैंने बताई, ये चीज़ करके देखो, आपका टीवी क्लियर फॉल्ट हो जाएगा। और ठंडे दिमाग से काम कीजिए। तो दोस्तों देखिए क्लियर हो चुका है फॉल्ट, अच्छे से क्लियरिटी भी अच्छी आ रही है और सभी चीज़ बढ़िया भी चल रही है, आवाज़ वगैरह भी सही है और पिक्चर क्वालिटी भी सही है और हिल भी नहीं रहा है, यानी कि बेहतरीन चल रहा है, एक बार में ही सेट हो चुका है। तो दोस्तों आपके सामने ही टीवी है और आपके सामने मैंने फॉल्ट क्लियर कर दिया। और ये छोटा सा फॉल्ट था जिस वजह से इतनी क्वालिटी पिक्चर की बेकार आ रही थी, इधर उधर छेड़ने की जरूरत नहीं है, ये चीज़ चेक करो और काम आपका ओके हो जाएगा। दोस्तों ये टीवी बिल्कुल क्लियर चल चुका है। तो सिर्फ ये हमारा सीआरटी बेस ख़राब था, तो आपने ये बेस ला के डाल देना है। इस तरह की समस्या आए पिक्चर वगैरह क्वालिटी की, अगर आपकी वोल्टेज वगैरह सब बननी है तो इस तरह से कर सकते हो। वोल्टेज नहीं बननी तो रेजिस्टेंस चेक कीजिए और आईसी पे ड्राइव ऑन नहीं आए तो आईसी चेक कर लीजिए। तो इसी तरह से आप भी कर सकते हो रिपेयर। आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना अपने दोस्तों में। जय हिंद।